नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का Apni Apps चैनल पर। आज का जो वीडियो है ये Groww एप्लीकेशन के ऊपर बनने वाला है। अगर आप Groww चलाते हैं तो आप सभी को पता होगा कि एक TPin हमें जनरेट करना होता है स्टॉक्स खरीदने बेचते समय। खरीदने में तो खैर इशू नहीं आएगा, लेकिन जब आप बेचने जाएंगे तो आपको वो वेरीफाई करना होता है और वो TPin की ज़रूरत आपको ज़रूर पड़ती है। तो उसको जनरेट कैसे करना है वो मैं आपको बता देता हूँ, लेकिन उससे पहले आप कर लीजिए सब्सक्राइब ताकि और भी ऐसे वीडियोज़ आपको मिलते रहें। तो दोस्तों जब आप TPin generate करने जाते हैं ना, तो मैं आपको सिंपली वो एक पेज पर ही लेकर चलता हूँ जहाँ पर TPin आपका जनरेट होता है। तो ये आप देख रहे हैं कि एक TPin वाला सिस्टम आता है। अगर generate TPin, जहाँ पर आप generate T pin for E D I S transaction आप करते हैं, लेकिन इसके लिए आपको कुछ चीज़ों की ज़रूरत होती है। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर ऑप्शन है बी ओ डिटेल्स आपको देनी होती है, यानी कि आपकी B O I D actually आपको पता होनी चाहिए। साथ ही ओ टी पी आएगी वो तो हम आगे कर लेंगे, और थैंक यू वाला तो कुछ सिस्टम है नहीं। बी ओ डिटेल्स में क्या क्या चीज़ें लगती है वो मैं आपको बता देता हूँ। इस पर अगर आप टैप करते हैं तो देखो यहाँ पर टैप नहीं करना, एक्चुअली इसको ड्रैग करना है नीचे की तरफ। तो आप देख रहे हैं स्क्रीन को ऊपर की तरफ ड्रैग करेंगे तो यहाँ पर आपको सबसे पहले बी ओ आई डी लगती है और एक पैन नंबर लगता है। अपना पैन नंबर आप सभी को पता होता है, नहीं पता है तो आपका पैन कार्ड जो है उस पर आप चेक कर सकते हैं। बी ओ आई डी कहाँ पर होती है वो मैं आपको बता देता हूँ। थोड़ा सा बैक आते हैं तो आप सभी को पता है ये इंटरफेस है। अपनी फ़ोटो पर टैप करना है, सिंपली फ़ोटो पर टैप करते ही आपको यहाँ पर अपना Groww बैलेंस वगैरह सब कुछ दिख जाता है। आपको कुछ नहीं, अपना जो है नाम उस पर टैप करना है। पहले फ़ोटो पर टैप करा, फिर नाम पर टैप करा। अब आगे आएंगे, थोड़ा सा इसको नीचे की तरफ स्लाइड करेंगे तो आप ये देख रहे होंगे दोस्तों कि यहाँ पर एक बी ओ आई डी लिखी होती है। देखिए आप देख सकते हैं Demat account number और बी ओ आई डी करके लिखा है। डी पी I D एक अलग चीज़ है, उसको याद नहीं रखेंगे। बी ओ I D आपको पूरी डालनी होगी, तो ये बी ओ I D यहाँ पर लिखा भी हुआ है। ये पूरी I D आपको याद रखनी है। अगर याद नहीं रखना चाहते हैं तो सिंपली बताऊं, इसको यहाँ से कॉपी कर लीजिए। कॉपी करने का ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है, सिंपली यहाँ से कॉपी कर लीजिए। अब देखिए demat account number B O I D copied हो चुका है। अब नहीं पता है कैसे जनरेट करना है तो देखिए ज़्यादा कुछ परेशानी नहीं करना है। जो भी स्टॉक आपने ले रखा है उसको सिंपली इस तरीके से आ, सेल करने के लिए चले जाएंगे और वो ऑप्शन आपके सामने आ जाता है। या फिर क्या करेंगे, जब आप होल्डिंग्स पर देखते हैं तो वेरीफाई होल्डिंग का ऑप्शन रहता है, इस पर टैप करेंगे तो आपका जो है आ, ये ऑप्शन खुल जाएगा, verify using T pin and O T P. तो एक तो तरीका ये हो गया दोस्तों कि आप जब भी शेयर बेचने के लिए जा रहे हैं, लेकिन आपने अभी तक खरीदा ही नहीं है और आप बोल रहे हैं कि यार TPin करना है, तो मैं आपको एक सिंपल तरीका भी बता दूं। इतने लफड़ों में पड़ने की ज़रूरत नहीं। सिंपली अपना जो है क्रोम ब्राउज़र खोल लीजिए और एक नया टैब खोलना है। यहाँ पर आप सिंपल इतना लिखेंगे कि सी डी एस एल और C D S L India करके लिख देना है आपको। और बस ये इस तरीके से आपको जो है ऑप्शन दिख जाएंगे और यहाँ पर आप डॉट कॉम और TPin भी लिख देंगे आगे तो ज़्यादा अच्छा है, आप आगे बढ़ेंगे। और ये देखिए सबसे पहली जो लिंक आएगी E D I S dot C D S L dot com, यहाँ पर जनरेट TPin का ही एक ऑप्शन दिखाई देगा आपको गूगल पर। सिंपली इस पर टैप कर देना और ये आपके सामने जो है पेज ओपन हो जाएगा। तो अगर आप Groww के थ्रू Groww के थ्रू आते हैं, अपना कोई शेयर लेकर के उसको बेचने जाते हैं, तो यहाँ पर आप वेरीफाई होल्डिंग वगैरह कर सकते हैं या फिर आप सीधे इस तरीके से भी जा सकते हैं। दोनों ही जगह पर आपको सिंपली इस तरीके का पेज दिखाई देगा। अगर Groww से जाएंगे तो दिखा देता हूँ कि यहाँ पर पहले आपको बोलेगा आप TPin डालो, फिर आप बोलेंगे कि मेरे पास तो TPin नहीं है तो क्लिक here करना पड़ेगा। और ये देखिए सेम पेज खुल कर आ जाता है। अभी क्या करना है, आपने थोड़ा सा इसको स्लाइड किया, यहाँ पर आपको अपनी बी ओ I D डालनी होती है। तो बी ओ I D हम लोगों ने अभी थोड़ी देर पहले कॉपी करी थी, सिंपल मैं यहाँ पर टैप करके रखूँगा, आप भी वहाँ से लाया हुआ यहाँ पर पेस्ट कर सकते हैं। अगर पेस्ट नहीं हो रहा है तो आप सिंपली अगर गूगल कीबोर्ड यूज़ करते हैं तो ये ऐसे जा करके यहाँ पर जो तीन बिंदु होते हैं इस पर जाकर क्लिप बोर्ड पर चेक कर सकते हैं, वरना कहीं पर नोट डाउन करके लिख लीजिए और फिर यूज़ कर सकते हैं। आप अपना पैन डाल दीजिए, जो भी आपका पैन नंबर है। ओके, अपना पैन नंबर डालने के बाद दोस्तों सिंपली आपको नेक्स्ट का बटन दबाना है। नेक्स्ट का बटन दबा देंगे तो ये देखिए alert O T P send to registered mobile number, आपका मोबाइल नंबर यहाँ पर दिखाई दे रहा है और आप देख रहे हैं कि ओ टी पी भी आ चुका है। यही ओ टी पी आपको डालनी है यहाँ पर, आप देख रहे होंगे सी डी एस एल, ये ओ टी पी इन्होंने भेज दी जो भी है, तो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ। ये ओ टी पी डालने के बाद आप देखिए important information, your O T P is valid for fifteen minutes from the time of request. You have if you have not use the O T P to log in within fifteen minutes please request for a fresh O T P. अगर पंद्रह मिनट के अंदर आप ये ओ टी पी नहीं यूज़ करते हैं तो फिर आप फिर से एक ओ टी पी मंगाइए, क्योंकि ये ओ टी पी तब तक एक्सपायर हो जाएगी, हमें कोई ज़रूरत नहीं है। वैसे इन्होंने बटन दे रखा है यहाँ पर कि अगर आपको चाहिए भैया तो आप यहाँ से नई ओ टी पी मंगा लो, हमें नहीं चाहिए। हम करेंगे नेक्स्ट का बटन पे टैप। देखिए आप देख रहे होंगे ऊपर दूसरा जो है हमारा चरण अभी चल रहा है इस प्रोसेस का, तो हम नेक्स्ट का बटन दबाएंगे। जैसे ही हम नेक्स्ट बटन दबाते हैं ये बोलता है thank you, please click here to go back to login page, thank you, your T pin is generated successfully and has been sent to your registered mobile number. अभी आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, ये जो TPin है दोस्तों आपके पास आया है, ये आप हर बार भी जनरेट कर सकते हैं, लेकिन ज़रूरत नहीं होती है। सेम जो TPin आपके मोबाइल नंबर पर आएगा वही आपको हमेशा याद रखना है और उसी TPin को हमेशा यूज़, यूज़ करना है, इस्तेमाल करना है। इस तरीके से आप अपना TPin generate कर सकते हैं। दोस्तों इस video में इतना ही। अगर आपको video पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट सेक्शन में बताइए कैसा लगा। अगर कुछ डाउट है तो ज़रूर पूछ लीजिएगा। धन्यवाद।